लोन ऐसे चांसेज लेते हावा में गैंद और पहरा स्ट्रोक जहांगी लोन के भले से पूरी तरह से इस ट्रोक को लिया और घैद को पहुचा दिया भोड़ी लंगे बार छे रूंड के लिए अगली गैद फिर से फॉलाइडी गैंद दूसरी गैंद पर दूसरा बड़ा ल पहली गैंद डिफेंस लोनाज में खेलना जा दे थे पढ़ने के बाद गैंद थोड़ा सा गूमा बहार की और थोड़े से बीट जरूर हुए जहांगी लोन और जब बीट हुए उसके बाद थोड़े से मुस्कुराते हुए नजर आ रहे क्योंकि ऐसा लगा उनको गैंद अच्छी थी यहां फिर से वेड़ के हवाँ में फिर से गैंद थी लेकिन ठीक फिल्डर के आगे एक टपा गैंद ने लिया और हाँ सारे जो दर्शक है ऐसा लग रहा है कि उनकी जान हलक में आती है जब जहांगीर लोन ऐसे चांसे लेते हैं गैंद और पहरा स्ट्रोक जहांगीर लोन के भले से पूरी तरह से इस ट्रोक को लिया और घैंद को पहुछा दिया भोड़ी लंग के बाहर छे रण के लिए तो यहां अपनी पारी का आगाज छक्के के साथ कर रहे है जहांगीर लोन जिस पारी की उम्मेद थी वैसी कुछ शुरुवात रही है पहली गैंद जो दो गैंदे सामना किया था उनका डिफेंशन अंदाज में खेलने की कोशिश की थी अब अगली गैंद पे जो परहर किया सीधे गैंद स्टेडियम से बाहर छे रण के लिए अगली गैंद फिर स बैतरीन स्ट्रोक था वेट किया जब देखा फ्लाइट फिर से गैंद में है और गैंद को पूछा दिया भूंडी लाइन के वहार च्छोरं के लिए चहांगी लोन इस आंफार और शुरुवात जो बिल्कुल अच्छी मिली थी उसको कनवर्ट करना होगा एक बड़ी स्कोर में अगली गैंद और बैतरी इनकलाईव का इस्तिमाल लेकिन वाप फिल्डर और वाँ कैच होगे जैक लोन इस तरह से बड़ी मचली हाथ लगी हा पहली बताया था हाशिम वाट्सन भी एक एक एक्सपीरियंस इड प्लेयर है उनके पास काफी सरा एक्सपीरियंस है और इस तरह से बड़ा जटका लगता हुआ जहरान वोरियर्स को दीमे कदमों के साथ पविलियन लोट रहे है जहांगे लोन और हाशिम वाट्सन कादिल पहली बोला था डीप स्केर लेक पोजिशन पे फिल्डर ताइनात किया गया है शायद वहां कैच हो सकते हैं और वही सच साविध होता हुआ और हाशिम वाट्सन की जितनी तारीफ है की जाए उतनी कम है अगर चिपहला और और दूसरा और शायद पहला और ही उन्होंने ड बड़ी बात एफ सी सी कुलाबाब के लिए